जी मैं यही कहूँगी कि सब लोगों ने बहुत अच्छे से गोवरनर एड्रेस सुना, सब ने मतलब अच्छे से पार्टिसपेट कर रहे थे लेकिन पीडीपी ने अपनी करूर मानसिक्ता का परदर्शन पहले भी किया था और उसी करूर मानसिक्ता को लेके वो आज भी बोल रही थी, बोखलाई हुई थी, तो मैं यही कहूंगी, जंता के हित के बारे में हम अगर जंता के नुमायिन देहें, जंता के हित के बारे में सोचना चाहिए हमें, सड़क, पानी और बिजली को लेके बाद करनी चेह ना की 370 के राग को लापना चाहिए क्योंकि मुझसे पहले भी बहुत सारे लेजिसलेटर्स हैं जो बहुत कम उमर के थे जोती रादितिय सिंधिया जी जो बहुत पहले चुनके आये थे और भी बहुत सारे लोग हैं हाँ मैं ये कहूंगी कि इसके लिए में किष्टवार के तमाम लोगों का तहे दिल से हाज जोड के शुकरियादा करती हूँ कि उन्होंने मुझे ये सेवा का अफसर दिया और मैं उनसे ये वादा करती हूँ कि जब तक शगुन परिहारी सदन में बैठी हुई है वो किष्ट जी मैं यही कहूंगी जिस तरीके से आज हमने ये जो बैठे हुए थे लोग इनको बात करने नहीं दी इस चीज़ को लेके जो की गलत बात है जो 370 को लोग सभा से पास हुआ राज्य सभा से पास हुआ सुप्रीम कोर्ट ने जिस पे मोहर लगाई हुई है ये उन चीज़ ना तो पहले कभी किया था ना ही आगे कभी करेंगे जी मैं यही कहूंगी कि सब लोगों ने बहुत अच्छे से गोवरनर एड्रेस सुना सबने मतलब अच्छे से पार्टिसपेट कर रहे थे लेकिन पीडीपी ने अपनी करूर मानसिक्ता का परदर्शन पहले भी किया था और उसी करूर मानसिक्ता को लेके वो आज भी बोल रही थी बोखलाई हुई थी तो मैं यही कहूंगी जनता के हित के बारे में हम जनता के नुमायंदे हैं जनता के हित के बारे में सोचना चाहिए हमें सडक पानी और बिजली को लेके बात करनी चाहिए ना कि 370-370 के दिल से हाथ जोड के शुक्रियादा करती हूँ कि उन्होंने मुझे ये सेवा का अवसर दिया और मैं उनसे ये वादा करती हूँ कि जब तक शगुन परिहार इस सदन में बैठी हुई है वो किष्टवार के तमाम लोगों की सड़क, पानी और बिजली की समस्या को लेके पूरे हक से आवाज उठाएगी, जोरो शोर से आवाज उठाएगी और पूरी कोशिश करेगी कि इस टैन्वर में वहाँ पे सड़क, पानी और बिजली की समस्या जो है वो खतम हो जाए जी मैं यही कहूंगी जिस तरीके से आज हमने ये जो बैठे हुए थे लोग इनको बात करने नहीं दी इस चीज को लेके जो की गलत बात है जो 370 को लोग सबा से पास हुआ, राज्य सबा से पास हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने जिस पे मोहर लगाई हुए ये उन चीज़ों को चैलेंज कर रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ जनता को पहले भी गुमराह करते थे और आज भी गुमराह कर रहे हैं अगर नेशनल कांफरेंस इस तरह का रेजिलूशन लाती है, तो क्या आपका समर्थन रहेगा? बिल्कुल नहीं रहेगा समर्थन, जो चीज देश की यूनिटी और इंटिग्रिटी के खिलाफ होगी, हम उस चीज का समर्थन कभी नहीं करेंगे, ना तो पहले कभी किया था, ना ही आगे कभी करेंगे